नमस्कार दोस्तों आपको स्वागत है आपके सवाल और हमारे जवाब बहुत ज्यादा कोश्चन आ गयते है और सब सारे कोश्चन लेने के कोशिश करेंगे सारे ले लिए लगबग मैं इसाथ मौझूद है मानस T20 World Cup से रिलिटेड यह मानस सारे कोश्चन नमस्कार दोस्तों T20 World Cup से रिलिटेड जो Q&A होस्ट किया है कि अब क्या World Cup आ रहा है तो उससे पहले हमने सुचा होस्च कर लिए कि बहुत टाइम होगे था इतना वो मिला नहीं यह पर टाइम दी मिला तो फिर उसके बाद आमने सुचा कि अब World Cup के तौर पर बहुत जादा हो जाएंगे फिर से अभी Q&A कर लिया हमने किसी एक का भी कोश्चन का जवाब देंगे और किसी का मैस होता है तो मैं मोबाइल से पर देख लोगा फिर आइड कर देंगे इसको सबसे पहला कोश्चन यहां पर डिमपल मातूर का है इनका स्की नम आरिन मातूर है इनको अगला कुश्चन इंडिया को वर्ल्ड कप टीम में इंक्लूड करना चाहिए यार इनसे पहले दाविदार ही मेरे साब से श्टेयर सेयर किया ती तीम सोष्टी कि अगर अगर ऐसे सोष्टी की दीपक चायर भी हमारे लिए उतने ही इंपॉर्डन फ्लेयर इस तरीग का पर वो आज जो बैक अप प्लेयर के तोर पर रखते कि इनकी जगा ये स्टैंडबाय में बैठे तो संजू सामसन को इंडिया के वर्ल्ड कप के लिए देखे है टैलेंटेड प्लेयर है पर इनसे पहले और भी जने बैट है पर देखे में इनका यह रादस्थान के पैने से इन प्लेइंग 11 ऑफ दे इंडिया वर्सिस पाकिस्तान मैंच और एक ओम प्रकाश दाज जी उन्होंने भी एकोशन पूछा था और प्लेइंग 11 के बहुत सरे कोश्टन साहे तो प्लेइंग 11 मानस थोड़ी तरी बात बनाएं या भी बनाएं प्लेइंग 11 बता तो मैं चलिए बताता हूं रोष शर्मा केल राउल वेराट पोली सूरी कुमार यादव मैं राकूंगा इशान केशन को अपने टीम में रिशापन की तरफ जाएंगे जड़े जाएंगे जड़े जाएंगे साथ पर पे शार्दू ठाकूर आठ पे बुबनेश्वर कुमार नवए पे मॉ बखाएंगे जिदिया साथ तो चेंज हो जाएगा तो देफिनिटली पर इस आज देखना पड़ेगा क्या है और बाकि यार रिष्यापन्त का अब वही ना इशान केशन ने बोला है कि विराट कुलेन उनको बोला है कि आप अपनर सिलेक्टेड हुए हो तो मेट और लोटर में खिला सकते हैं लेकिन रि जाए जितना उनना एक्सपिरेंस ले रहा का भी इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर तो आज पता चल जाएगा वैसे तो पूरी प्लेंग लाएवन जिस तरह सागर आज जो खिलाते मेरी आइडियल तो यह उपन तो सबके सेम होंगे तीसने नम्बर पर विराट को लिरोहित चकरवर्ति को और बुम्रा बूधी हो गए शायद से ग्यारा हो गए अरे बारा कहला दिया तुमने अच्छा बारा कहला दिया देखे रोहित राहूल इशान केशन को तुमने ले लिया फिर तुम जड़ेजा वरुन चकरवर्ति की तरफ जा रहे हो फिर बुगनेश्वर शार्दूर ठाकुर और बुम्रा की तरफ जा रहे हो मैं नहीं मैंने बुगनेश्वर देखे रोहित राहूल विराट सूर्य और रिशा पंथ 6 पे रवंद्र जड़ेजा को बेजूगा मैं 7 पे शार्दूर ठाकुर 8 पे बुगनेश्वर कुमान 9 पे अश्विन 10 पे और अगला कोशन या पे देखते हैं चेताली शा जी का कोशन रोहित रिकर्द्स रिकर्द्स राहूर राहूर शर्यसाइर आज रोहित इस फिए के नाचेंगे आप तो इस शर्मा बे बिच घटा कर लेंगे यार। कितना देख लेता है पांच 5-6 साल इस जादा नहीं जए तो बात आपकी सहीर की तरफ से पर मैं चाहता हूं एज इसा टे टाइम के लिए आप इनकी तरफ दे सकतेशिक होंगी यह today 105-10 साल तक आप डेख सकते शार थेंकी तरफ कि बाद अपने कफे अन्यिक अप्तान जब तक कि एल रहा प्र झो एक्पीर थेश्य एयर रिशापन्द भी एक बड़ी अधावेदार है इस लिस्ट में पर कुछ टैंपररी टाइम के लिए मैं चाहता हूँ रोई श्रमा को ही मिली जाए उसके बाद आप नए कप्तान के करफ देख सकते हैं अगर रेटिंग के साफ से देख तो वह त्वन्ट इत नमर पर उनके रन कुछ दो हजार से उपर हैं देखें रन के तो मैं रन का नहीं मान रहा है अगर एज का वता हूँ तो बेसिकलिया अगर बीसी सी यह सोचता है कि हमको अगला जो वर्ड का पार है वो जीतना ही जीतना है और बड़ी है कैप्टेंची तो मैं प्रेफर रोहित को करूँगा कि रोहित के पास आईपेल का एक्स्पिरेंस है और एश्यक अप में भी उन प्रेफरेंस आती रही आती रही तो बैटिंग का तो मुझे कुछ में लगता एज का आपकेरो देखिए वही है अगर आपको कैप्टें शॉर्ट पिरिट तक सही है अगर इंडिया ने पूरा है सोच रखा भीस से नहीं कि मुझे अगला वर्ल्ड कॉप जीतना है और पू जीतना ही जीतना और एक experience captain चाहिए तो रोहित को मैं प्रेफर करूंगा और फिराट को ली भी है शला दे निकला एज प्लेयर तो वह ही और केल रहूल का है और केल रहूल को बना दीजिए फिर तो को ही है नहीं अगर आप इसे future का सोच रहें तो केल रहूल को बनाईए ले अगर आप short time के लिए सोच रहें पहले world cup का गोल है हमारे उसके बाद दूसरा गोल है तो अब रोहित को नहीं है मैं इस चीज को कहता हूं कि देखिए अगले अगले world cup 2022 में ही 20 world cup तब तक के लिए रोहित शर्मा को रहने दीजिए क्या experience काम आगा फिर दो साल बचेंगे द दो साल में टीम कहीं और रुख करके देख सकते हैं तब रोहित शर्मा क्रिकेट के फोकस कर लेगे थोड़ा अगला कि क्या कार तिक जागी को वर्ल्ड कप स्कॉर्ड में ही आ रही है तो आपने इसके बाद किसे रिप्लाय किया था है पर मैं देख दो क्रिकेट स्कॉर्ट है उन्होंने रिप्लाय किया तो कार तिक जाएगी से पहले तो और भी जने रीपक और यह सब यह थोड़ा कोश्चन आपका बायस हो गया अब राद कर लिए तो ऐसा हो गया कि मतलब हम वर्ल्ड कप में उनका नाम लिखवा देंगे दरजे में नाम लिखवा देंगे मैं मैं बाता हूं उनसे पहले ना उनसे पहले डिजर्फ करते है रितुराज गायकवार्ड वैंकटेश ही है इमर्जिंग प्लेर वो भी रितुराज पर भी अवार्ड मिला है तभी तो मैं कह रहा हूं देखे है टैलेंट बोलर मानता हूं कार तिक त्यागी पर ऐसा नहीं है उनसे पहले तो आप मौमद सिराज को क्यों नहीं देखते शाड़ू अ दीपक चैर को क्यों नहीं देखते इस टीम में तो यह भी चीज़ें कहीं ना कहीं जो करती है अब आविश खान आविश खान हर्शल पटेल इन इन बोलर्स की तरफ भी देख सकते थे अगला कोशन यह आप पर है वंदना धंदन जी का यह कह रहे हैं कि क्या अर्षदीप फिर यह तो फिर वही है ना अर्षदीप का देखिए मैं टी-20 वर्ल्ट प के लिए आपको तो नहीं क्योंकि एक अर्षदीप से पहले मैं प्रेफरेंस कूंगा अर्षदीप को मैं चाहूंगा कि अभी न्यूजिलेंड की सीरीज होगी जिसके दर कोई सीनियर प्लियर्स निखेलेंगे महां पर रुतुराज वैन के टेश यह इनको मौका मिलेगा उसके अंदर मैं इनको चांस दना यह वहां पर आप इनको देख सेते हैं टीटोंटी वाली का बहुत जल्द हो जाएगा इनकी कपिल वर्मा करें के वाट आव टीम इंडिया प्लेवर प्लेंग इलेवन पर यह तो अभी बताई थी फूर देर पेल आप देखते हैं राहूल चेहर और वरुन चक्रवाटी मे यह एक किया निकिला मैं पर पहले हाट में इस बार मुझे सेकेंड लाग में इसी बड़ा परफोर्मेंस दीगी वरुन चक्रवाटी विल इस मार कोस्ट रहें आईश को आई करें कितने सब्सक्राइबर कितने भाई बाई चौद नवेंबर को अन्हाइड कर देंगे जब कि देखेंगे प्रिवाटी कुष्ट राहें त्यू प्रवें यह ब्रणावी जब देखने ना अगला कोशन है मौसम घोष्टी का मैं आपका प्रणॉंस ना प्रनावं सब्लेइं सैइन पार रहा हूँ तू पर आप देख्ते है ना मौसम घोष्टी का कोशन है और आप द चुक्रवर्थी राहुल चेह राश्विन आलसो प्लीस टेल रीजन वाइव थिंग की शुट प्ले अहेड अफ देखिए भाई आपने जो बोले कि अगर शार्दुल को लिया है तो इसका मतलब यह नहीं कि आप दो इसमें खिला सकते कि वह पिच्च के ओपर डिसाइड करता है और आप अगर वह इसमें पूछने तो मानस आपके गहना चाहिए इस पर कि इन्होंने एक इसमेर जड़े जड़े जा फुलिया है तो पूछने कि अब दूसरा इसमेर कौन सा लोगे और रीजन आलो हाँ मानस जड़े जाखे जगे जगे मतलब जड़े जाखे साथ ना जड़े जाके साथ सौरी और रीजन पूछ रही है यह आप वरून चक्रवरती काफिये च्प्रदशन कर रहे है राहुल चैर की जगे करेंट फॉर्म आप देख सकते हैं रभी चंदर नश्मिन हाला की वह किक्या पर चार साल के बाद आप अपती कर रहें तो अभ्यास मैच में चाहता हूं चांस मिले इनको देखना चाहते हैं प्रैक्ट्टेस मैच होते हैं इसलिए कि डीपी एनलाइज कर सकते हैं पर यही है और उसके लिए मैं वरून चक्रवरती ओप्जिस और मैं तो बहुत सारे मै जड़े और राहूल सेयर को भी खिलाएं या ना चहल से आगे इनको लिया गया है तो उनको तो खेलना बनता ही है क्रिकेट स्पॉर्ट का कोश्चन है कि सी वी लव तो सी बुगने शुरकुमात लेंग बट इस फॉर्म नाट पिक्ट्ट विकेट्स परस्नालिटी इस तो यू थिंक इन पेस बूर्मी शमी शुड बेंगेंस पाकिस्तान ऐस इस आइपल परफोर्मा की नहीं सेकेंड आफ में अभी अर्दिक पांड्या के पास नहीं है विराट कोली ठीक टाक फॉर्म कर रहा है सूर्य कुमार यादाव आखरी मैच पर करते हुए दिख्यम को पर पर्फॉर्म तो का जो दोर हैवो कंडिशन के साथ चेंज होता रहता है IPL में पर्फॉर्म करना और World Cup पर्फॉर्म करना काफी अजले इस दो कंडिशन करो यह से अगर आप देखेंगे तो थोड़ा समल के खहलें के आरांम से तो आप जो ओपनिंग स्पेल्स होते से इनसे तो डिलवाएंगे फिर और कौन सा बोलर बच टाप के पस तो भूमनिश्वर कुमार ओपनिंग स्पेल्स डालने के पूरे लायक है मैं चाहता हूं भूमनिश्वर कुमार के लिए लिए मेरा तो यह रीजन होगा कि भूवी को म अपना काम शुरुवात के अंदर आप उनसे दो वर डलवा लेते हैं पावर ब्ले के अंदर तो विकेट्स आपको निकाल के देंगा और एक्स्पिरियंस मैटर करता है फॉरम इस टेंपरेरी क्लास इस पर मनने की जो कहते है तो क्या है कि एक्स्पिरियंस भूवी के पास क्योंकि भूवी के पास एक्सपरने से इसने ऑनको लेक्स पॉली के देना चिंगा घर अचर प्रासितर आएगी ज़र आएगे बहुवी को कहते है lifelong करते है तो तो पिर आप शमी गिला लिजिए और अगर हार्दीग-b Sat ком here बूभी को फिलाओंग इसका भी तोड़से मैंट ने विक टो चुछ है में फिर भी मैं शामी से पहले बूभी को रखोंगी और एक मैच आप को ऐसे भाखे ज्डीम को मिलेग कर सकते हैं अगर last. तो वह यह मैं बुभी को ज्यादा प्राइटी दूलिगा क्योंकि बढ़िया पावर प्लेक इंदर बॉलिंग डालते हैं अगला कोश्चन है याप समीर एमजी का संजू सैंसन और युस्वेंदर चेहल के उन्हें पूछा है यार युस्वेंदर चेहल पर हमने कलग से वीड आपका बढ़िया परफोरमेंस तरह उसको टीम में जगें मिलने से थी मैं वह वांतों चेहल को जगें मिलनी थी राहूल चेहर के जगें लेकर उनका ये रीजन है कि राहूल चेहर के कि फास्ट इस्पिन डालते है उनकी रुख के वो स्पिन बढ़िया आती है जैहल पॉच्छा है क्या है यह तो बहुत्पट यार इसर रफ रंगैटर होंगे highest जियर किसका नाम ले मेरे साबसे मेरेसं के叡ल रायू ко का पूछा है नौट जिस्टों के बोल रहो हूं मैं दो नाम लेता हूं के लो जौस बटलर अच्छा अरे मैं सोच रहा हूं अच्छा इन्हों ने ऐसे पूछे के मुझे लगए एक एक टीम का पूछ रहे हैं और इसका अलग शायद से इन्हों ऐसे पूछा है मानस आ तो मिल कि अप्रेंट बोल्ट मुझे लग रहे हैं सबसादा विकेट सेंगे हैं लेकिया हाई इस्टन गेटर है बहुत टफ पोश्चन हो जा था क्योंकि आप पता नहीं वर्ल्ड कप के मां पर कौन बढ़िया पर्फॉमेंस करें लेकिन यह मेरा मानने कि जब यहां के हाईस्टन बढ़िया पर देखान तक ही बना सकते हैं तुम्हें केल राहूल की तरफ जाना सूंगा परेंट फॉम्म भी शान दा रहे है और केल राहूल मुझे लग रहा है बड़ीया पर्फॉमेंस देंगे एक और प्लेयर कर डेता हूं मैं दूसरी टीम से करते हैं केल राहूल तो ह जाएंगे दूसरी टीम से यार निशान वेभी क्रिस गेल क्रिस गेल लंडन मैं सोच रहा था मैं भी शुच्छ देविड वांडनर अपनी भडास लिकाले तो क्या पता डेविड वांडर का फॉम आजारो खतरनक परफॉम्मेंस क्या पता ऐसार मैं एसारेच में गेट सब्सक्राइब के तरफ जाना चूंगा भी मुझा लग रहा है शांदर विकेट टेकर की बात विकेट टेकर भी आपका एक तरह से होगी होगी तो और अगला कोशन इनका यह कि यह कुछ लोग क्या कोशन पूच रहे हैं मैं हसस के पागल हो जाओंगा इंका इनका इनोंने सार्थ का इनका कोशन है कि अगर इंडिया वर्ल्ड कुप जीत जाये तो कि विराट कोली टीट्वटी कैप्टेंस से कंटिनू करेंगे नई वाई एक बर अगर अनौंसमेंट उन्होंने कड़ दी कि वर्ल्ड कुप के बाद कैप्टेंस से छोड़ेंगे तो आपको सवाल अनौंसमेंट को वापस भी नहीं लेंगे तो उन्होंने एक बाद कर दिया है यह हमने डिस्कॉस करा थे बहुत पहले वीडियो में आप शहर से न्यू सब्सक्राइबर होंगे इस आप को पता नहीं हमने इसके आप T20 वर्ल कोगी प्लेलिस दिखिए उसके अंदर आपको स खोड़ा सा बढ़िया अपर राएज होता है एक प्रडिक्शन और करना चाहूंगा यार भी सब के सामने की क्वालिफार्स की बात करें तो क्वालिफार्स में कैसे कौन कौन करेंगा एक ग्रुप से मुझे लगता है श्रीलंग और आइलेंड जो गुरूप ए उसमें से श प्रेशर नीचे शाकी बलसन भी नमर दीन पर वैटिंग करने लग गया तो आपको एक फिनिशर भी बढ़िया डूंड नहीं आपको ज्यादतर मैच इसके लिए और बैट्सन को पर ना पड़ेगा तो वह यह थोड़ी सी फिनिशर की वी के बाकि मुझे बालिंग तो बढ़ किसी के करने करें कि सिएसके अधिक की सिएसके अफिशल की आपिशन करने कि जो पैला रिटेंचन होगा मैंगा उक्षिन नुग तो अगर वह थोड़ेगा अगर ड़ाइक अधिपन्स ओन दोनी बाट सब्सक्टिव अपर इफ फ्रॉप कर पर्स्पेक्टिव एलोग एंसत नियुकर आपर नहीं नियुकर करें जाएं एक रपादर जड़ेजा नियुकर दो इंडियन और फिर दो इंडियन और दो दो जाएं आप जो भी है चार इंक अड़ा नहीं तो एक रचान करना है प्रवेंदर जड़ेजा इसके बाद मैं लेना चाहूंगा इक उदर दूराच गाइकवार्ड और एक और ओवर्टी लोगे एक कना मैं तो भाई इंडिया नहीं लोगा आप दीप्लेशी का पता नहीं कि एक खेले अगले साल या नहीं सोचना पड़ेगा इसके बारे में पर शार्दू थाकुर और अब यही थोड़ा साल तक ही जाएगा ब्राव की जब कियोंगी 37 होगी मजाग मजाग में तो कह रहा है कि दस साल और खेलेंगे लेकिन वह मजाग मजाग का काम जो तने इंजरी इसको भी ध्यान दखना पड़ता है फैव दूप लैसे तो मुझे फिट लगते हैं अगर उनको रिटेन करना चाहाँ तो कर सकते हैं मेरे तो देखें तो अगर मैं महेंदर सिंग दोनी रवेंद्र जिर्जा और रितुराज का एकवाड आपके CS का फ्यूचर उनको रिटेन करना ही चाहिए रितुराज स्लैश शार्दूर ठाकूर और अगर आप Overseas की तरफ जाते हैं तो मैं फैव दूप लैसिया पिट सैम करन में से किसे को देखू है सैम करन कहें कि आपके बढ़े सैम करन बहुत अच्छे लगते दें इस तरह से काम निकल वाते बढ़िया उनको उपन लिए कर वागया है जिसमे करना का देख सकते लो सुरेश रहना भी कह सकता हूं मैं पर कैप्टेन की दावेदारी में सुरेश रहना और रवेंदर करें अगला कॉशन आर्ती शर्मा का है और वर्राटकुली सेफ भी लूज को ब्लेम मी अधर्यों दिस वोड़िकश गाले डी तो बॉन के बञ बंदेवार ये बया को गलत पहमी ये ऐसा कुछ नहीं हुआ ये आपको कि सुंद रहा तो गलत न्यूज देजी आपने कही हों से कमें और जो उन्हों कुछ नहीं बोला है और इसको मैं गलत मानते और वर्लड कुप जीता है तो विराट कूली की एक वर्लड कुली केप्टेन उनका ज्यादा नाम आएगा कोई दोनी का निया आगा अब आम आ लिजे वर्ल्ड कुप जीते तो एक कोज का नाम तोड़ी आता है पीज़े से साल तक MSG टीम में रहे ना मतलब 2009 तक MSG टीम में रहे तब भी हमने ITC टूर्णामेंट हा रहे हैं तो सारे हार का ब्लेम MS दोनी पर तो नहीं गया था ना उस टाइम पर ब्लेम विराट कोली कोप पर भी गया थे हार रहे हैं हम कप तो वह यह चीज़े देखे कैप्टेन का तो ब्लेम और तारिफ ब्लेम देंगे तो उनका भी तारिफ का हग बनता है इतना दोनी के बंता तो ऐससा कुछ नहीं के साथ कुछ विए अगर मैं देखो तो इंडिया हों चेल लग रहे है रहे है रहे है रहे ह। बात करें तो यार मुझे वेस्ट इंडी लगें लाइं इंगलाइंड का में नाव इस लग निग लगी इस बार रिट्रकी जब रहन रप्टार थोड़ा सा मुशकिल है लेकिन मेरे सबसे वेस्ट निग दिशुषती है अगला कुश्च अपर शहनाज हिरोली जी का है अग्वर्टिंग तो यू विल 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 भीड़ाव प्लेंग लोंगे अगला प्लेंग लिए विल प्लेंग लाइव तो टीम एंडिय एक तो हार्दिक की जगा शार्दूल ठाकुर को लाना चाहूंगा और बाकी सब ठीक है एक दो एक दो तीन चार पांच आपने पांच पोलर लियां कर आप अपने खिला और चड़े जाने कोई दो वर के अंदर चालिस रह नहीं जड़ती है तो आप केके एक बैक बढ़िया जैसे वेन पेटेश येर को केके अंद इस्तेमाल करा था बैक अपके अंदर बाॉलिंग देल वाई थी वैसे हार्दिक पंडे को काम करते हैं लेकिन अकर वो बाॉलिंग नीं करते तो में शार्दूल ठाकुर की तरफ जाओंगा बाकी पूर को थो आप इस अरे आप अर्मॐ यह सॉन स्कुषण सबक्राइया जो सपने करने ऑप पूरी पूरोफ नहीं एक निकानी मिलें ने इस वीडियो की उंचिक अच्पा छ उडब शाक्राइए तो लाइक करते में जीड़े चानल को सुब्सक्राइब आहरी अजै पर और